Hello everyone, welcome back to your favorite YouTube channel educational hikes This video is especially for class 10th लेकिन अगर आप किसी भी class में हो तो आप अपने छोटे भाई अपने बड़े भाईयों के साथ ये video share कर सकते हो यार और उनको भी help कर सकते हो board में अच्छा score करने में अगर आपने हमारे channel से 10th pass out करके 11th में गए हो तो आपको अच्छे से पता होगा कि ये channel कितना जादा helpful है board point of view से तो यार जादा से जादा share करो उन्हीं भी help करो ताकि वो भी अच्छे marks लेकि आ सके boards में अब class 10th में हो अगर आप तो आप के लिए बहुत ही important session start करने वाले है जिसका full description में इस वीडियो में दूँगा तो वीडियो के last time बने रहिए अगर आपने channel का subscribe नहीं किया है या तो red button दबा के subscribe करो और bell icon को भी दबा देना ताकि हमारी videos को notification आपको जल्द से जल्द मिल जाए तो चलिए शुरू करते हैं मैंने आपके chapter number 1 class 10 के related to God का दो पार्ट में full description full explanation line by line कर दिया है बहुत ही अच्छी वीडियो है काफी लोग उसे देख रहे हैं आप भी जाए ये है आपका thumbnail आपको वीडियो के नीचे भी description में link मिल जाएगा अगर आपको link नहीं मिल रहा है तो simply यार आप किसी भी educational hikes लिखके search कर सकते हो YouTube search option में हमारी वीडियो सापको सबसे पहले मिल जाएगी हम class 10 के लिए जितनी भी important grammar के topic होते हैं editing आपकी हो गई gaffling हो गई, rearrangement हो गया हमारी letter writing हो गई उन सारी वीडियो को हमने upload कर दिया है अगर आपको उन वीडियो को देखना है तो केवल topic का नाम for example error detection आपको देखना है तो error detection slash educational hikes डाल के आप सर्च कर सकते हो हमारी वीडियो सापको सबसे top पे मिल जाएंगी यह किसी भी class के लिए है कोई भी class के वीडियो चाहिए chapter का नाम slash educational hikes डाल के सर्च करिए आपको वीडियो मिल जाएगी अब मैं बात कर लेता हूँ इस वीडियो की यार मैंने आपको already जो पहला chapter है later to god class 10 का उसका line by line Hindi explanation कर दिया है अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो जैसा कि मैंने बताया description में जाके देख सकते हो अब मैं हर chapter के explanation के बाद आपको एक hand written notes दोंगा जो notes आपको throughout the year तो काम आएगी ही आएगी और इसके अलावा आपको board के time पर भी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है यार अब इस वीडियो के feature से सुन लो आप क्या करो आपको description box में इस pdf का भी link मिल जाएगा उस pdf को click करो download करो आपके सामने जैसे ही pdf open होगा आप देख पाओगे कि a letter to god chapter का word meanings yes word meanings बहुत जादा important होती है तो word meaning मिल जाएगी अगर आपको पूरा chapter नहीं पढ़ना तो summary पढ़नी है अगर तो English में भी summary मिल जाएगी भाई और Hindi में भी summary मिल जाएगी मैंने Hindi में summary क्यों लिखवाया है क्योंकि यार कई बच्चे Hindi background से है अब उनको English English समझ में नहीं आपाती है तो उनी के विए तो है ना तुम्हारा भाई आपके Hindi summary में मैंने एक एक word English का भी डाल दिया है इसलिए English Hindi चाहे आप जैसे पढ़ना चाहो आप English की summary से या Hindi की summary से पढ़ सकते हो इसके अलामा जो important extract based questions है जो आपकी exam में पूछे जाएंगे जो आपके half yearly में पूछे जाएंगे जो आपकी school वाले पूछेंगे यार उन सारे extract based questions की list मैंने आपको पूरी question answer के साथ इस PDF में दिया है इसके अलामा आपको short answer question अगर इस chapter का चाहिए वो भी मिल जाएगा answers के साथ long answer question चाहिए character sketch चाहिए lencho का postmaster का chapter number 1 से सब कुछ मिल जाएगा इस एक PDF में तो ये strong recommendation है मेरी कि throughout the year जब तक आपके boards की exam नहीं हो जाते इस PDF को बचा के रखो यार note down कर लो अपने laptop में save कर लो अपने desktop में save कर लो अपने phone में save कर लो जहां save करना है भाई save कर लो लेकिन बचा के रखो क्योंकि वीडियो बहुत जादा important है और PDF आपके लिए उतना ही जादा important है तो I think आपको full description इस PDF का पता चलिया होगा आप PDF डाउनलोड करो पढ़ाई करो बाकी सब हम पे छोड़ दो यार हम किस लिए हैं ओके तो मिलते अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हैं